नए संसद भवन के उद्घाटन पर लगातार राजनीति गर्मा गई है। बीते दिन राहुल गांधी ने ट्वीट कर भवन के उद्घाटन को राष्ट्रपति से करने की मांग की थी। इस पूरे मामले पर बीजेपी नेता मुख्तार अब्बास नकवी का क्या कुछ कहना है, उन्हें सुनते हैं।
नया संसद भवन भव्य रूप में बनकर तैयार हो गया है, लेकिन इसी बीच राहुल गांधी ने सोशल मीडिया ट्विटर पर ट्वीट करके कह दिया है कि नए संसद भवन का उद्घाटन राष्ट्रपति जी को करना चाहिए, प्रधानमंत्री जी को नहीं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी जी हैं। सर, किस तरीके से राहुल गांधी के इस बयान?
देखिए, दुनिया जो है वो भारत की नतमस्तक सलामी में लगी है और ये नकारात्मक दस्तक की गुलामी में लगे हुए हैं। और इनकी प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि इनको लगता है कि परिवार तंत्र को पछाड़ करके प्रजातंत्र कैसे प्राथमिकता पा रहा है। और जब परिवार तंत्र जो है वो परास्त होता है और प्रजातंत्र जो है वो परवान चढ़ती है, तो इस तरह की बौखलाहट और घबराहट दिखाई पड़ती है। यही लोग हैं जिन्होंने कहा था कि साहब कैसे बन जाएगा सेंटर विस्ता, कैसे बनेगा नया पार्लियामेंट। अरे पार्लियामेंट भी बन गया और उद्घाटन भी होगा, और अगर आपको जनता कुछ जनादेश देगी, दो चार दस सीटें आपकी आएंगी तो आप भी बैठेंगे उसमें और आपका दिमाग थोड़ा ठंडा होगा।
सर, कांग्रेस पार्टी ने कर्नाटक में जीत दर्ज की बहुत मिली, लेकिन नीतीश कुमार विपक्ष को एकजुट करने की कवायद कर रहे हैं। कल उन्होंने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की, आज भी उनकी मुलाकात जो कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे उनके उनसे होने वाली है।
देखो, बिना सोने के सुना सुनार और बिना कुल्हड़ का कुम्हार जैसी स्थिति है। अब इनके गठबंधन की दुकान सजाने के लिए सामान मिल नहीं रहा है। जैसे होता है ना कि भाई दूल्हा जो है घूम घूम के कह रहा है हमारे साथ बाराती बन के चलो, अब वो प्रपोज बाद में करता है, डिस्पोज पहले हो जाता है। तो इनकी ये प्रॉब्लम है।
सर, एक आखिरी सवाल रहेगा, समाजवादी पार्टी के नेता हैं स्वामी प्रसाद मौर्य, अक्सर विवादित बयान देते रहते हैं। उन्होंने एक बयान दिया है, उन्होंने कहा, उन्होंने साधु संतों की तुलना कहीं ना कहीं आतंकवादियों से कर दी है।
देखो, साधु संतों की तुलना कोई आतंक शैतानी ही आतंकवादियों से कर सकता है। अब इस तरह की शैतानी मानसिकता अगर किसी के दिल और दिमाग में भर गई हो तो उसको किसी साधु संत की शरण में जा करके और झाड़ फूक करा करके या उससे कुछ मंत्र ले करके और अपने दिमाग के और दिल के शैतान को बाहर निकालना चाहिए।
धन्यवाद सर। ये थे हमारे साथ पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता मुख्तार अब्बास नकवी, जिन्होंने News1India से तमाम सारे विषयों पर बातचीत की। राम त्रिपाठी के साथ पीयूष तिवारी, नई दिल्ली।